फिल्म के कुछ डायलॉग्स हैं जैसे कि आपने हमारे लिए अपने दिमाग में अलग ही कहानी बना के रखी है, बेचारा बहुत बुरा हुआ इसके साथ, कुछ बुरा नहीं हुआ हमारे साथ, बेचारे तो हम बिल्कुल भी नहीं हैं, आप हमारे चक्कर में मत पड़ना, आपको बेचकर खा जाएंगे हम। तुषार हिरानंदानी निर्देशित और राजकुमार राव अभिनीत श्रीकांत के संवाद फिल्म का मिजाज बयान करने के लिए काफ़ी हैं। ये सच है कि नेत्रहीनों को समाज एक तरफ दयनीय तो दूसरी तरफ हेय दृष्टि से भी देखता है। लोगों को लगता है कि ये दिव्यांग सिर्फ भीख ही मांग सकते हैं, मगर जब आपकी जीती जागती दुनिया में श्रीकांत बोला जैसा एक ऐसा शख्स आता है जो विजुअली इम्पेयर्ड होने के बावजूद तमाम विडंबनाओं से गुजरकर न केवल डेढ़ सौ करोड़ की कंपनी शुरू कर नेत्रहीनों के लिए रोजगार मुहैया करवाता है, बल्कि भारत का पहला दृष्टिबाधित राष्ट्रपति बनने का सपना भी रखता है। ऐसा किरदार स्वाभाविक रूप से एक स्ट्रांग बायोपिक में तब्दील हो जाता है। तुषार ने अपने निर्देशन में राजकुमार राव को श्रीकांत बनाकर ऐसा फील गुड बायोपिक फिल्म दी है कि दर्शक जब सिनेमा हॉल से बाहर निकलते हैं तो नेत्रहीनों के प्रति अपना नजरिया बदला हुआ पाते हैं। श्रीकांत की कहानी। कहानी की शुरुआत मार्मिक ढंग से होती है। आंध्र प्रदेश के मछलीपट्टनम में एक अभावग्रस्त घर में एक बच्चे का जन्म होता है। खेती करने वाला उसका पिता उसे क्रिकेटर श्रीकांत बनाना चाहता है, मगर उस वक्त उनकी खुशियों पर बिजली गिर जाती है जब उन्हें पता चलता है कि बच्चा दृष्टिहीन है। पिता अंधे बच्चे को भविष्य की दुश्वारियों से बचाने के लिए जिंदा गाड़ना चाहता है, मगर गाड़ नहीं पाता है। बस यहीं से उस बच्चे के अस्तित्व की जंग शुरू होती है। श्रीकांत पहले अपने स्कूल में अपने ही आँख वाले सहपाठियों के साथ फिर से टॉपर बनता है, लेकिन बावजूद इसके साइंस में दाखिला लेने की लड़ाई और उसके बाद बारहवीं में टॉप करने के बावजूद उसे नेत्रहीन होने के कारण आईआईटी में एडमिशन नहीं मिलता, मगर अमेरिका में एमआईटी बाहें फैलाकर उसका स्वागत करता है। इस सफ़र में श्रीकांत को संवारती निखारती है उसकी टीचर, जिसका किरदार ज्योतिका ने निभाया है। आगे की कहानी अमेरिका से हैदराबाद आकर अपने देश के दिव्यांगों के लिए रोजगार मुहैया करवाने वाली कंपनी की शुरुआत और संघर्षों के बीच गुजरती है, जहां बिजनेस में एक तरफ पार्टनर बनकर रवि श्रीकांत का साथ देता है तो दूसरी तरफ स्वाति न केवल उसे अपना प्यार देती है बल्कि उसके भटकने पर उसे नैतिकता का पाठ भी पढ़ाती है। Movie review. निर्देशक तुषार हिरानंदानी की इस बायोपिक की सबसे दिलकश खूबी है इसका थ्रू आउट पॉजिटिव फैब्रिक, जो आपको कहीं पर भी उदास नहीं होने देता। निर्देशक फिल्म के आरंभ में ही बाल श्रीकांत के एक संवाद, मैं भाग नहीं सकता सिर्फ लड़ सकता हूँ, से कहानी का टोन सेट कर देते हैं। तुषार चाहते तो इसका महिमा मंडन भी कर सकते थे जैसा कि आम बायोपिक्स में होता है, मगर इस किरदार के ग्रे पहलुओं को दर्शाकर वे इसे मानवीय बनाते हैं। फर्स्ट हाफ संघर्षों के बावजूद चुटीला है, जबकि सेकेंड हाफ में कहानी थोड़ी खिंची हुई लगती है, मगर लेखक सुमित पुरोहित और जगदीप सिद्धू समेत तुषार ने पूरा फोकस श्रीकांत की बुद्धिमत्ता पर रखा है कि कैसे वो अपने इंटेलिजेंस से विपरीत परिस्थितियों को अपने अनुकूल बनाता है। फिल्म शिक्षा प्रणाली पर कटाक्ष भी करती है। तुषार अंधेपन पर सिर पीटने के बजाय उसका जश्न मनाते हैं और सेलिब्रेशन में दर्शक भी शामिल होता है।
संगीत की बात करें तो पापा कहते हैं बड़ा नाम करेगा को सिचुएशन के हिसाब से बहुत खूबसूरत ढंग से रिक्रिएट किया गया है, मगर तनिष्क बागची और सचेत परंपरा के संगीत में तू मिल गया और तुम्हें ही अपना मानना है जैसे गाने ठीक ठाक बन पड़े हैं। अभिनय की बात करें तो श्रीकांत के रूप में राजकुमार राव फिल्म का सबसे अच्छा हिस्सा है। किसी बायोपिक में उसकी कास्टिंग सबसे ज़्यादा अहम होती है। वाकई राजकुमार राव के अलावा श्रीकांत के किरदार में किसी और की कल्पना भी नहीं की जा सकती। राजकुमार राव तमाम दृश्यों में चमकते हैं, उस वक्त भी जब वे अहंकार से भरे नजर आते हैं। टीचर के रूप में ज्योतिका का अभिनय शानदार है। वे सहज और संवेदनशील ढंग से किरदार को पेश करती हैं। स्वाति के किरदार को अलाया एफ बेहद खूबसूरत ढंग से निभा ले जाती हैं। हालांकि उन्हें स्क्रीन स्पेस कम मिला है, मगर उन्होंने अपना दम दिखाया है। श्रीकांत के दोस्त, पार्टनर, शुभचिंतक रवि के चरित्र में शरद केलकर एक एक्टर के रूप में अपना हिस्सा जोड़कर उसे और मजबूत बनाते हैं। सपोर्टिंग कास्ट विषय के अनुरूप है। क्यों देखें इस फिल्म को? फीलगुड वाली प्रेरणादायक बायोपिक फिल्मों के शौकीन और राजकुमार राव के उत्कृष्ट अभिनय के लिए ये फिल्म आप देख सकते हैं।